रियलिस्टिक फिल्में बनाने के लिए मशहूर निर्देशक मधुर भंडारकर की फिल्म है India Lockdown. कोविड की वजह से भारत में लगाए गए संपूर्ण लॉकडाउन के दौरान लोगों की जिंदगी कैसी थी, यही बताने की कोशिश इस फिल्म में की गई है। India Lockdown में मुंबई की चार कहानियां एक साथ चलती हैं। एक कहानी एक बुजुर्ग नागेश्वर की है, जिनकी बेटी मां बनने वाली है। दूसरी कहानी उनके घर में काम करने वाली नौकरानी फूलमती और उसके परिवार की है। तीसरी कहानी एक सेक्स वर्कर मेहरुन्निसा की है और चौथी कहानी है एक कपल की। मुंबई में रहने वाले बुजुर्ग नागेश्वर के रोल में प्रकाश बेलावाड़ी हैं, जिनकी बेटी स्वाति यानी रिशिता भट्ट प्रेग्नेंट है। स्वाति बेंगलुरु में रहती है और नागेश्वर उसकी देखभाल के लिए बेंगलुरु जाना चाहते हैं। शहर में कोविड फैल रहा है और बेंगलुरु जाने से पहले नागेश्वर अपनी नौकरानी फूलमती को काम पर ना आने के लिए कह देते हैं। हालांकि नागेश्वर के बेंगलुरु के लिए निकलने से पहले ही देश में लॉकडाउन लग जाता है। उधर फूलमती और उसका पति माधव गरीबी और लॉकडाउन की वजह से दाने दाने के लिए मोहताज हो जाते हैं और बच्चों समेत गांव लौटने का फैसला कर लेते हैं। माधव के रोल में प्रतीक बब्बर और फूलमती के रोल में सई तम्हानकर ने अच्छा काम किया है। श्वेता बासु प्रसाद यानी मेहरुन्निसा की मुश्किल अलग है। उसे धंधे की कमी से तो जूझना पड़ता ही है, साथ ही अपनी मां का भरोसा बनाए रखने के लिए भी मशक्कत करनी पड़ती है। श्वेता अपने रोल को सही ढंग से निभाने में कामयाब रही हैं। मेहरुन्निसा के लिए काम का इंतजाम करने वाले टीपू के रोल में सानंद वर्मा जंचे हैं। इसके अलावा देव और पलक की लव स्टोरी में लॉकडाउन की वजह से आने वाली रुकावट को भी India Lockdown नाम की इस फिल्म में दिखाया गया है। फिल्म में एक और किरदार है चरण दास नाम का, जो प्रवासी मजदूरों की घर वापसी के दौरान एक मजबूर औरत का फायदा उठाने की कोशिश करता है। चरण दास के रोल में गोपाल सिंह ने प्रभावित किया है। गोपाल सिंह पहले भी मधुर भंडारकर की फिल्मों में नजर आते रहे हैं। अगर आप लॉकडाउन के दौर को एक बार फिर से महसूस करना चाहते हैं तो दो घंटे से भी कम ड्यूरेशन की इस फिल्म को देख सकते हैं।